समाधि टूट गई। समाधि तो जनक जी भी टूट गई थी। धनुष यज्ञ का आयोजन है। विश्वामित्र जी हमारी इसी बक्सर से राम जी को लक्ष्मण जी को लेकर के चले गए जनकपुर। जनक राजा ने देखा, विश्वामित्र जी को प्रणाम किया, सरकार ये किसको लाए हैं? कहा क्या हुआ, दर्शन करो। उन्होंने कहा महाराज इनको देखकर हमें कुछ हो गया। विश्वामित्र जी ने कहा क्या हो गया? जनक जी ने कहा सरकार ये मत पूछो कि क्या हो गया, ये पूछिए क्या नहीं हो गया। अरे हुआ क्या जनक बताओ। तो कहा इन्हि बिलोकत अति अनुरागा, इन्हि
बिलोकत अति अनुरागा,
परबस ब्रह्म सुख ही मन त्यागा, इन्हि बिलोकत अति अनुरागा, परबस ब्रह्म सही मन त्यागा, इन्हि बिलो।
लोकत अति अनुरागा, परवश ब्रह्म सुख मन त्यागा।
जनक जी ने कहा गुरुदेव ऐसा कभी नहीं हुआ था, मैं तो हमेशा निर्गुण निराकार निर्विशेष निरुपाधिक ब्रह्म की अखंड समाधि में रहता हूं। इसीलिए जनक जी को विदेह कहा जाता है। संसार का कार्य करते हुए भी एक क्षण के लिए ब्रह्मचिंतन से मन अलग नहीं होता था, इसलिए उनको विदेह कहते हैं। देह में रहते हुए देह में जो नहीं हो वो विदेह है। मन को हमेशा ठाकुर के चरणों में। तो ब्रह्मानंद की समाधि में, अखंड समाधि में डूबे रहने वाले जनक की समाधि टूट गई, खंडित हो गई, भंग हो गई, जैसे सगुण साकार। नहीं बिलोकत अति अनुरागा, नहीं
बिलोकत अति अनुरागा,
नहीं बिलोकत अति अनुरागा, बरबस ब्रह्म सही मन त्यागा, नहीं बिलो।
सुख मन त्यागा। इन्हें बिलोकत।
जनक जी ने कहा सरकार मैं निर्गुण ब्रह्म की समाधि में डूबा रहता हूं और जैसे इनके चेहरे पर मेरी नजर गई, मेरी वो समाधि खंडित हो गई और मेरे मन में देखो यही आकर के चिपक गए और इनके प्रति मेरा अटूट स्नेह, अटूट प्रेम, लगता है जन्मों जन्मों से इनको जानता हूं महाराज। मेरे मन ने बरबस ब्रह्म सुखाई, ध्यान दो, बरबस ब्रह्म सुख ही मन त्यागा। अरे मन ने उस ब्रह्मानंद की समाधि को फेंक दिया, छोड़ दिया, त्याग कर दिया। मन ने छोड़ दिया, क्योंकि सगुण साकार ब्रह्म का आनंद ब्रह्मानंद की समाधि से कई कई गुना ज्यादा है। महाराज, ये है सगुण साकार। वैसे ही सुखदेव जी की अखंड समाधि जो थी निर्गुण निराकार ब्रह्म की, ब्रह्मानंद उनका गायब हो गया, सगुण साकार ब्रह्म का आनंद का नशा छा गया। भागे भागे पिता के पास आए, पिता ने उन्हें भागवत पढ़ाया। फिर अवसर आने पर वही सुखदेव जी ने भागवत परीक्षित जी को सुनाया और परीक्षित जी को सुनाया। उसके बाद ये भागवत का प्रचार लोक में हुआ, हम लोगों तक पहुंचा। सौनक जी ने पूछा, हमारे परीक्षित ने आखिर भागवत सुनी क्यों? राजा थे, चक्रवर्ती थे, ऐश्वर्य था उनके पास, उनको कथा सुनने की क्या जरूरत थी? और सुखदेव जी सुना है कहीं टिकते नहीं गोदोहन काल से अधिक। ये सुखदेव जी ने किस परिस्थिति में सात दिन सात रात बैठ करके एक आसन से उनको कथा सुनाई, इसका क्या है, इसका रहस्य क्या है? तब सूत जी महाराज परीक्षित का चरित्र सुनाते हैं कि सुनिए मैं बताता हूं। जथा मृधे कौरव सिंजयाना वीरे स्वथो वीरगतिं गतेषु वृकोदरा विद्धगदाभिवर्ष भग्नोरुदंडे धृतराष्ट्रपुत्रे।